बद सूरत बदक बच्चा एक समय की बात है एक गाव में जील के किनारे एक बदक रहती थी वह बड़ी खुश थी क्योंकि वह मा बनने वाली थी उसके पांच अंडों से बच्चे निकलवे ही वाले थे जैसे ही अंडे टूबने लगे वह बड़े आनन से अपने बच्चों को गिनने लगी एक बच्चा, दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे, पांच बच्चे अचानक मा बदक चौंक गए उसने देखा कि एक और अंडा था यह अंडा दूसरे अंडों से बड़ा और सफेद था यह मेरा अंडा नहीं हो सकता उसने सोचा धीरे धीरे वह अंडा तूटने लगा और उसमें से एक अजीब बच्चा निकलाया मा बदक चकित रहेगी क्योंकि यह सबसे छोटा बच्चा भूरे रंग का था और दिखे में एक सबसे बड़ा था कितना बदुजूरत है यह बच्चा उसने सोचा दिन बीठते गए और बदक के बच्चे बड़े होने लगे लेकिन सबसे छोटा बच्चा बाकी बच्चों से काफी अलग था सभी उसे देखकर कहते देखो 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 यह जा रहा है बदसूरत बदक बच्चा बदसूरत बदक बच्चा उसके भाई बहन भी उसे हमेशा चिड़ाते रहते थे बदसूरत बदख बच्चे को बड़ा पूरा लगता था जब उसे सारे चिड़ाने लगते तब वह जील के किनारे बंसी के पेड़ों में छिप जाता कोई मुझे से प्यान नहीं करता वह दुखी होकर सोचता रहता एक दिन बदख बच्चे ने टे किया कि वह घर से भाग जाएगा उसने जील में छलांग लगाई और वह तैरनी लगा आगे उसे कई अनोखे अनुभवों का सामना करना पड़ा जंगल में शिकारियों ने उसे मारने की कोशिश की लेकिन बदख बच्चा वहां से धुम धड़ा के भागा लोग बच्च किया वह कभी इतना डरा नहीं था वह बच्च बच्च कर एक बढ़िया के घर में छिप गया जब बदख बच्चे ने कोई अन्डे नहीं दिये तब बढ़िया ने उसे घर से बाहर निकाल दिया बदख बच्चा एक दूसरे जील के पास रहने लगा जब सर्वी का मौसम आया तब जील पर बर्फ जम गई बदख बच्चा ठंड में धरधराने और कापने लगा तब बदख बच्चे को एक उधार किसान ने आसरा दिया पर उसके नठकट बेटे ने बदख बच्चे को भगाकर ठका दिया और उस पर पत्थर भी फैंके बदख बच्चा वहां से छीकते चलाते भाग निकला वहा अपने सारे अनुभवों से ठक गया था और उदास होकर वह चलता रहा फिर बसंद का मौसम आया और बदक बच्चा एक सुन्दर सी जिल मिलाती जील के पास पहुँच गया जील में दो सुन्दर लंबे गर्दन वाले सफेद पक्षी थे वे बड़े आकरशक रूप से तैर रहे थे पदक बच्चे ने उन्हें देख कर सोचा कितनी सुन्दर है ये पक्षी और मैं कितना बत्सूरत वे मुझे अपने साथ कभी नहीं रहने देंगे तभी उसकी नजर पाणी पर अपनी प्रतिवर्तन पर पड़ी आश्चर्य से उसने देखा कि वह तो खुब हूँ उन्ह सुन्दर पक्षियों की तरह था पक्षी उसके पास आये और उभी ने कहा स्वागत है युवा दोस्त तुम तो इस जील के सबसे सुन्दर राजखन्स हो तभी उसे पता चला कि वह कौन है बदसूरत बदक बच्चा अब बन गया था एक खूब सूरत राजखन्स झाले युवा गवडा राज़ y तुम亲 मुझा पकील